प्रश्न चौदह का बी, माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई चार x y square z minus x square y square z square और चार बटा पाँच जेड को गुना करें तथा गुणनफल की जांच करें यदि x बराबर एक, y बराबर एक बटा दो, z बराबर एक बटा तीन। तो किसको किसको गुना करना है? तो गुना करना है माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई, तो गुना का चिन्ह देते जाएंगे, गुना, फिर गुना करना है तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई कोष्टक में ले लेंगे, फिर है चार एक्स बाई स्क्वायर जेड, इसको भी कोष्टक में ले लेंगे। तो देखिए दोनों कोष्टक में है, अगर कोष्टक के बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो गुना में हुआ, ठीक है। तो गुना का चिन्ह हम दें बीच में या ना दें, ये गुना में ही है क्योंकि दोनों कोष्टक में है। फिर minus x square y square z square, तो बस कॉमा हटा देंगे, ठीक है, बस कॉमा हटा देंगे तो सब गुना में हो जाएगा। और क्या है, और के बाद है चार बटा पाँच जेड, चार बटा पाँच जेड, इस तरह से। तो ये चारों को गुना करना है, यानी माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई को चार एक्स बाई स्क्वायर जेड से गुना करना है, फिर minus x square y square z square से गुना करना है और चार बटा पाँच जेड से गुना करना है, ठीक है। ये चारों को गुना कर देना है। उसके बाद जो गुणनफल आएगा उसका फिर जांच करना है, x बराबर एक, वाई बराबर एक बटा दो और जेड बराबर एक बटा तीन लेकर के। तो पहले हम इसको गुना करेंगे। तो देखिए माइनस तीन, तो माइनस में कौन कौन है, तीन एक्स स्क्वायर बाई माइनस में है और x square y square z square भी माइनस में है, ठीक है। देखिए माइनस यहाँ पे भी है, माइनस यहाँ भी है, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और ये दोनों तो प्लस में है ही, यानी प्लस में आएगा। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे बराबर, अब गुना करेंगे चार तिया बारह, देखिए चार तिया बारह और चार भी ऊपर है, यानी बारह चौक अड़तालीस, तो हो जाएगा अड़तालीस बटा पाँच। क्या लिख लेंगे, अड़तालीस बटा पाँच एक्स स्क्वायर गुना एक्स गुना एक्स स्क्वायर। तो देखिए एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर गुना होके क्या हो जाएगा, एक्स का घात चार और यहाँ भी एक्स है यानी एक्स का घात पाँच हो जाएगा।
ठीक है, एक्स का घात पाँच हो गया। देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ पे एक्स है तो एक्स स्क्वायर गुना एक्स, एक्स का घात तीन हो जाएगा, और एक्स का घात दो है यहाँ पे तो एक्स का घात तीन गुना एक्स का घात दो, एक्स का घात पाँच लिख लेंगे। तो एक्स स्क्वायर एक्स और एक्स स्क्वायर को गुना करके क्या हो जाएगा, एक्स का घात पाँच, क्योंकि गुना में घात को जोड़ देते हैं तो दो दो चार एक पाँच, यानी एक्स का घात पाँच हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अब बाई में तो बाई गुना बाई स्क्वायर गुना बाई स्क्वायर, तो यहाँ भी देखिए बाई का घात दो है, बाई का घात दो है, बाई का घात कुछ नहीं है तो एक है, तो दो दो चार एक पाँच, यानी बाई का घात भी पाँच हो जाएगा, तो बाई का घात पाँच लिख लेंगे। अब जेड में आते हैं तो देखिए बाई गुना बाई स्क्वायर गुना बाई स्क्वायर क्या हो जाएगा, बाई का घात पाँच, क्योंकि घात सब जुड़ जाएगा, गुना में है तो घात दो, बाई का घात दो, बाई का घात दो और बाई का घात एक, यहाँ पे कुछ नहीं है तो घात एक है, तो दो दो चार एक पाँच, यानी बाई का घात पाँच हो गया, गुना हो रहा है। अब जेड, तो जेड गुना जेड स्क्वायर गुना जेड, तो देखिए जेड स्क्वायर गुना जेड, जेड का घात तीन हो गया, फिर गुना जेड है यानी जेड का घात चार, तो लिख लेंगे यहाँ पे जेड का घात चार। ठीक है, इतना आ जाएगा गुना करके। फिर से इसको मिला लेते हैं, तो पहले गुना कर लेते हैं, तो देखिए चार तिया बारह, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस बटा पाँच हो गया, minus minus plus x square गुना एक्स गुना एक्स स्क्वायर हो जाएगा एक्स का घात पाँच, बाई गुना बाई स्क्वायर गुना बाई स्क्वायर, बाई का घात पाँच, जेड गुना जेड स्क्वायर गुना जेड यानी जेड का घात चार, तो इतना आ गया गुणनफल। अब यहाँ पे बराबर के दायां तरफ कौन है, अड़तालीस बटा पाँच, एक्स का घात पाँच, बाई का घात पाँच और जेड का घात चार, ये हो गया दायां पक्ष में। और बराबर के बायां पक्ष में ये सब है, यानी माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई गुना चार एक्स बाई स्क्वायर जेड गुना minus x square y square z square गुना चार बटा पाँच जेड, ये हो गया बराबर के बायां पक्ष में यानी बायां तरफ। तो बायां पक्ष हम सबसे पहले लेंगे, उसके बाद दायां पक्ष लेंगे। तो देखिए, तो लिखेंगे बायां पक्ष बराबर, अब इसका जांच करना है, ठीक है, गुणनफल तो कर कर दिए हैं, अब इसका जांच करना है कि सही है कि नहीं। ठीक है, ये सही गुणनफल आया है कि नहीं, कैसे जांच करेंगे, तो सबसे पहले बायां पक्ष ले लेंगे। तो बायां पक्ष में कौन कौन है, माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई गुना चार एक्स बाई स्क्वायर जेड गुना minus x square y square z square गुना चार बटा पाँच जेड, तो ये सबको लिख लेते हैं, माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई गुना चार एक्स बाई स्क्वायर जेड फिर गुना minus x square y square z square फिर चार बटा पाँच जेड।
ये चारों को लिख लिए, चारों गुना में है तो देखिए चारों को कोष्टक में कर दिए हैं, ठीक है। इधर जगह नहीं था तो हम नीचे लिख लिए हैं यहाँ पे। अब हम लिखेंगे बराबर, देखिए माइनस तीन गुना, अब x का मान कितना दिया हुआ है, x का मान एक है, देखिए प्रश्न में x का मान एक है तो x के जगह पे एक लिख देंगे, तो माइनस तीन ये सब गुना में है तो माइनस तीन गुना एक का घात दो, यानी x के जगह पे एक लिखेंगे क्योंकि x बराबर एक दिया हुआ है, गुना बाई, बाई के जगह पे बाई बराबर एक बटा दो है तो बाई के जगह पे एक बटा दो लिख लेंगे। अब गुना का चिन्ह देंगे क्योंकि सब गुना में है। अब लिखेंगे चार, चार गुना x के जगह पे एक लिख लेंगे क्योंकि x बराबर एक दिया हुआ है, बाई के जगह पे क्या लिख लेंगे, बाई के जगह पे एक बटा दो, बाई बराबर एक बटा दो दिया हुआ है तो बाई स्क्वायर है यानी एक बटा दो का स्क्वायर गुना जेड, जेड बराबर एक बटा तीन दिया हुआ है तो जेड के जगह पे एक बटा तीन लिख लेंगे। देखिए जेड के जगह पे क्या लिख लेंगे, एक बटा तीन, इस तरह से गुना, अब गुना करेंगे। अब माइनस एक्स स्क्वायर यानी यहाँ पे लिखेंगे, अब देखिए माइनस एक्स, एक्स का मान कितना दिया हुआ है एक, तो एक का वर्ग गुना बाई स्क्वायर, बाई के जगह पे एक बटा दो लिखेंगे क्योंकि बाई बराबर एक बटा दो है तो एक बटा दो का वर्ग गुना जेड के जगह पे एक बटा तीन लिखेंगे यानी एक बटा तीन का घात दो गुना अब चार बटा पाँच गुना एक बटा तीन, जेड के जगह पे एक बटा तीन। देखिए फिर से मिला लेते हैं इसको, तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई, तो देखिए माइनस तीन एक्स स्क्वायर यानी एक्स के जगह पे एक लिख लेंगे तो एक्स स्क्वायर यानी एक का वर्ग गुना बाई, बाई के जगह पे एक बटा दो क्योंकि बाई बराबर एक बटा दो दिया हुआ है। फिर है चार एक्स बाई स्क्वायर जेड, तो गुना चार गुना एक्स, एक्स के जगह पे एक लिखेंगे गुना बाई स्क्वायर यानी एक बटा दो का स्क्वायर क्योंकि बाई बराबर एक बटा दो है, गुना जेड, जेड के जगह पे एक बटा तीन लिख लेंगे तो हो गया चार एक्स बाई स्क्वायर जेड। देखिए चार एक्स बाई स्क्वायर जेड गुना minus x square y square z square, तो माइनस एक्स स्क्वायर यानी माइनस एक का वर्ग, एक्स के जगह पे एक लिख लेंगे तो एक का स्क्वायर हो गया गुना बाई स्क्वायर यानी एक बटा दो का वर्ग, बाई के जगह पे एक बटा दो लिखेंगे गुना जेड का स्क्वायर यानी जेड के जगह पे एक बटा तीन लिखेंगे गुना चार बटा पाँच गुना एक बटा तीन, जेड के जगह पे क्या लिखेंगे एक बटा तीन, तो इस तरह लिख लेंगे। अब माइनस तीन, अब देखिए गुना एक का वर्ग, तो एक का वर्ग एक होगा, एक लिख लेंगे, गुना एक बटा दो गुना चार गुना एक गुना, अब एक बटा दो का वर्ग, तो एक बटा दो का वर्ग, एक का वर्ग एक होगा, दो का वर्ग, देखिए दो का वर्ग क्या होगा, दो दूना चार गुना एक बटा तीन, देखिए एक बटा तीन को हम यहाँ पे लिख लेंगे गुना, अब माइनस गुना माइनस, अब देखिए एक का वर्ग एक हो जाएगा, एक गुना एक गुना एक बटा दो का वर्ग, तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग दो दूना चार गुना एक बटा तीन का वर्ग, तो एक का वर्ग एक, तीन का वर्ग तीन तिहाई नौ गुना चार बटा पाँच गुना एक बटा तीन, इस तरह लिख लेंगे। तो सबका वर्ग करके यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है, सबका वर्ग करके हम लिख लिए हैं यहाँ पे। अब इसको गुना करेंगे तो देखिए जो कट रहा है उसको काट लेंगे, सब गुना में है यहाँ पे, सब क्या है गुना में है। तो देखिए चार से चार कट गया, चार से चार कट गया, यहाँ भी देखिए चार से चार कट जाएगा, और कोई कट रहा है तो उसको काट लेंगे, तो और यहाँ पे कोई नहीं कट रहा है। अब देखिए चार से चार कट गया, यहाँ भी चार से चार कट गया, तीन पाँच नौ ये सब नीचे है, यहाँ तीन नीचे है। अब देखिए तीन से तीन भी कट जाएगा, देखिए तीन से तीन भी कट जाएगा, क्योंकि यहाँ नीचे है, यहाँ हर में है, यहाँ पे अंश में है, तीन से तीन कट गया, और कोई तो देखिए अब नहीं कटेगा कोई, तो अब गुना कर लेंगे। तो यहाँ माइनस है, यहाँ भी माइनस में है, देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी प्लस में इसका उत्तर आएगा, ठीक है, क्योंकि दो जगह माइनस है। अब गुना कर लेते हैं, तो ऊपर में अंश में सब एक है, यहाँ पे यहाँ भी सब एक है, तो ऊपर में तो एक आ गया, ऊपर में क्या आ गया एक बटा, अब नीचे में देखिए यानी हर में दो, यहाँ पे सिर्फ दो है, यहाँ पे नौ है, यानी नौ दूना अठारह, अठारह पचे नब्बे, नब्बे तिया दो सौ सत्तर। फिर से देखिए पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, तीस नमा दो सौ सत्तर। फिर से देखिए नौ दूना अठारह, अठारह पचे नब्बे, नब्बे गुना तीन यानी नौ तिया सत्ताईस, तो नब्बे गुना तीन कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर, तो कितना आ गया एक बटा दो सौ सत्तर। फिर से देख लेते हैं इसको, तो अंश में सिर्फ एक है तो एक लिख देंगे, और माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा। हर में यहाँ पे दो है और यहाँ नौ है, तो नौ दूना अठारह, अठारह पचे नब्बे, नब्बे तिया दो सौ सत्तर, यानी कितना आ गया एक बटा दो सौ सत्तर। तो बायां पक्ष बराबर आ चुका है एक बटा दो सौ सत्तर, बायां पक्ष बराबर क्या आ चुका है एक बटा दो सौ सत्तर। अब हम दायां पक्ष लेंगे, दायां पक्ष, तो दायां पक्ष बराबर हम कितना लाए हैं, देखिए दायां पक्ष बराबर कितना लाए हैं, तो बायां पक्ष ये सब है, तो बायां पक्ष ये है, इसका मान हम ला चुके हैं एक बटा दो सौ सत्तर। अब दायां पक्ष लेंगे, यानी अड़तालीस बटा पाँच गुना एक्स का घात पाँच, वाई का घात पाँच, जेड का घात चार, इसको लिख लेंगे अब बायां पक्ष में। तो अब हम यहाँ पे लिख लेंगे अड़तालीस बटा पाँच, बायां पक्ष क्या है अड़तालीस बटा पाँच, एक्स का घात पाँच, वाई का घात पाँच और जेड का घात चार, इस तरह लिख लेंगे। तो हो जाएगा अड़तालीस बटा पाँच, एक्स के जगह पे क्या लिखेंगे, तो एक्स बराबर है एक, तो एक का घात पाँच लिख लेंगे गुना बाई का घात पाँच, तो बाई के जगह पे एक बटा दो, यानी बाई बराबर एक बटा दो दिया हुआ है, तो बाई के जगह पे एक बटा दो लिखेंगे, एक बटा दो का घात पाँच गुना जेड, जेड बराबर एक बटा तीन है, तो जेड के जगह पे एक बटा तीन लिखेंगे का घात चार, इस तरह लिख लेंगे। ठीक है, तो एक्स के जगह पे एक, तो एक्स का घात पाँच है तो एक का घात पाँच हो जाएगा, बाई के जगह पे एक बटा दो लिखेंगे तो बाई का घात पाँच है यानी एक बटा दो का घात पाँच, जेड का घात चार यानी जेड के जगह पे एक बटा तीन लिखेंगे तो एक बटा तीन का घात चार हो जाएगा। तो बाई एक्स बराबर एक दिया हुआ है, बाई बराबर एक बटा दो और जेड बराबर एक बटा तीन, तो इस तरह हम सबका मान यहाँ पे रख लेंगे। अब हो जाएगा अड़तालीस बटा पाँच गुना एक का घात पाँच, तो एक को कितना बार भी गुना करेंगे एक ही आएगा, एक गुना एक गुना एक गुना एक करते जाएंगे तो भी एक ही आएगा। तो एक का घात पाँच, एक पे कितना भी घात हो एक ही रहेगा, गुना अब एक बटा दो का घात पाँच है तो एक का घात पाँच तो एक ही होगा, बटा दो का घात पाँच तो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस। तो देखिए दो का घात पाँच यानी दो को पाँच बार गुना करेंगे तो दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो कितना हो जाएगा बत्तीस, यानी दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, तो दो का घात पाँच कितना होगा बत्तीस गुना एक बटा तीन का घात चार है तो एक का घात चार, एक पे कितना भी घात रहे एक ही होगा, तीन का घात चार यानी तीन को चार बार गुना करेंगे तो तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, यहाँ पे इक्यासी लिख लेंगे तो तीन का घात चार कितना हो जाएगा इक्यासी, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए इसको गुना करना है, सोलह से देखिए कट रहा है, सोलह से या चार से भी काट सकते हैं, तो सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, तो गुना में है तो हम काट सकते हैं इसको, सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, या चार से भी काट सकते हैं। ठीक है, तो दो बार काटना होगा अगर चार से काटेंगे तो। तो सोलह से देखिए हम काट लिए हैं क्योंकि सोलह से भी कट रहा है, सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, तीन से इक्यासी कट रहा है, देखिए तीन से इक्यासी, सत्ताईस तिया इक्यासी, तीन से इक्यासी काट लेंगे, सत्ताईस तिया इक्यासी होता है इस तरह से। अब देखिए इसका क्या आ गया, तो अंश में सिर्फ एक है, देखिए कुछ नहीं बचा, सिर्फ एक है तो एक लिख देंगे, बटा पाँच दूना दस, दस गुना सत्ताईस, सत्ताईस गुना दस दो सौ सत्तर, तो यहाँ पे कितना आ गया, एक बटा दो सौ सत्तर। देखिए पाँच दूना दस, पाँच गुना दो कितना हुआ दस, और दस गुना सत्ताईस यानी दो सौ सत्तर, तो एक बटा दो सौ सत्तर आ गया। तो दायां पक्ष कितना आ गया एक सौ सत्तर, तो बायां पक्ष भी एक सौ सत्तर आया था। देखिए दायां पक्ष कितना आ गया, दायां पक्ष आ गया है एक सौ सत्तर, और बायां पक्ष कितना आया था, तो बायां पक्ष भी एक सौ सत्तर आया है। देखिए बायां पक्ष भी एक सौ एक बटा दो सौ सत्तर आया है, यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या है, बराबर है। तो लिखेंगे अतः बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या है, बराबर है। तो यही जांच करना था कि गुणनफल की जांच करें। तो देखिए गुणनफल यानी उसको गुना करने पे जो आया है वो सही है। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे।